गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। सतगुरु माता जी हमें हमेशा यही समझाती हैं कि अगर ज्ञान के अनुसार हमारे कर्म होंगे तो हमारे जीवन की सुंदरता होगी। ज्ञान के बिना इस संसार में हम जो भी सोचते हैं, देखते हैं, जानते हैं, सब गलत है। ऐसे ही गलत फहमी का शिकार होकर हम अपना समय हम अपना समय व्यर्थ गंवाते चले जाते हैं। ऐसे ही एक story है, दासी आप जी के चरणों में शेयर करने जा रही है। आप जी परवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। कहते हैं एक जोहरी के निधन के निधन के बाद, एक जोहरी की मृत्यु के बाद उसका परिवार मुसीबत में पड़ गया। खाने के लिए भी कुछ नहीं था उनके पास। एक दिन उसकी पत्नी ने अपने बेटे को एक नीलम का हार देकर कहा, बेटा इसे अपने चाचा की दुकान पर ले जाओ, उनसे यह कहना इसे बेचकर हमें कुछ रुपए दे दें ताकि हम घर का राशन पानी ला सकें और हम अपना कुछ दिन तक गुजारा कर सकें। बेटा वह हार लेकर अपने चाचा जी की दुकान पर चला गया। चाचा ने हार को अच्छी तरह से देख परख कर कहा, बेटा अपनी माँ से कहना कि अभी मार्केट में बहुत कम रेट चल रहा है, थोड़ा रुक कर इस हार को बेच देना, अच्छे पैसे मिल जाएंगे। उसे थोड़े से रुपए देकर कहा कि तुम कल से दुकान पर आकर बैठना और अब तुम इन रुपयों से अपने घर का राशन वगैरह ले आना और कुछ दिन तुम्हारे चल जाएंगे और आप में और तुम मेरी दुकान पर आकर बैठना और ये काम सीखना। अगले दिन से वह लड़का डेली अपने चाचा की दुकान पर जाने लगा और वहाँ हीरो रत्नों की परख का काम सीखने लगा। एक दिन वह रत्नों का बहुत बड़ा पारखी बन गया। उसे सभी रत्नों की पहचान होने लग गई। लोग दूर दूर से अपने हीरे की परख कराने उसके पास आने लगे। एक दिन उसके चाचा ने कहा, बेटा अपनी माँ से वह हार लेकर आना और कहना कि अब मार्केट में बहुत तेजी है, उस हार के तुम्हें अच्छे दाम मिल जाएंगे, अच्छे रुपए मिल जाएंगे। माँ से हार लेकर उसने परखा तो पाया कि वह हार तो नकली है। वह उसे घर पर ही छोड़कर दुकान पर वापस लौट आया और अपने और उसके चाचा जी ने पूछा, बेटा हार नहीं लाए? उसने कहा, चाचा जी वह हार तो नकली था। तब चाचा ने कहा, जब तुम पहली बार हार लेकर मेरी दुकान पर आए थे उस समय तुम्हारे बहुत ही मुसीबत के दिन चल रहे थे, बहुत ही दुख भरे दिन चल रहे थे। यदि उसी समय मैं उस हार को नकली बता देता तो तुम सोचते कि आज हम पर बुरा समय आया तो हमारे चाचा ने हमारी चीज को भी नकली बता दिया। आज जब तुम्हें खुद हीरे रतन की पहचान हो गई है, तुम ही इन रत्नों के बहुत बड़े पारखी बन गए हो, तुम्हें इनकी पहचान हो गई है, तो आज जब तुम्हें खुद ज्ञान हो गया है तो तुम्हें पता चल गया है कि यह हार सचमुच नकली है। सच यह है कि ज्ञान के बिना इस संसार में हम जो भी सोचते हैं, देखते हैं, जानते हैं, सब गलत है। ये इसी तरह हमें परमात्मा का ज्ञान सतगुरु के चरणों में आकर मिलता है। जब तक हम इस ब्रह्म ज्ञान से नहीं जुड़ते हमें तब तक समझ नहीं आएगी कि माया क्या है और ब्रह्म क्या है। जिस जन के हिस्से में साधो ज्ञान उजाला आया है, ब्रह्म क्या है माया क्या है जान वही जन पाया है। sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने इस शब्द की ओर इशारा करते हुए हमें समझाया है। उजियारे का लाभ न लेता जिसकी बुद्धि मंद हुई, ठोकर ही खाता है अक्सर जिसकी आंखें बंद हुई। जो जन आंखें खुली रखेगा उसे नजर सब आएगा, वो मंजिल पर जा पहुंचेगा ठोकर से बच जाएगा। ज्ञान उजाला मिला तुझे तो राह देख कर चलना है, बाधाओं से बचकर तूने बंदे नित्य संभलना है। ज्ञान की इस ज्योति का तूने लाभ उठाते जाना है, कहे हरदेव झूठ से बचकर सत्य सदा अपनाना है।
इंसान क्या है, मिट्टी का पुतला ही तो है, कभी भी कहीं भी बिखर जाता है, नष्ट हो जाता है। एक दिन बिक जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल। सच ही तो है, जीवन के अंत में सब कुछ यहीं का यहीं धरा रह जाता है और इंसान चला जाता है। क्वेश्चन उठता है, चला कौन जाता है, इंसान का शरीर या कुछ और? यदि इंसान का इंसान शरीर का नाम है तो फिर वह क्या था जो इसमें से चला गया और शरीर यहीं पड़ा रह गया। इस इशारे को सतगुरु समझाते हैं कि जाने वाले तो आत्मा है, रूह है। जब ये आत्मा जब तक शरीर में है तभी तक शरीर इंसानी रूप में चलायमान है, ये सारी क्रियाएं कर रहा है, उठ रहा है, बैठ रहा है, जाग रहा है, सो रहा है। रूह निकली, आत्मा निकली तो फिर शरीर किसी काम का नहीं, ना चलने लायक ना बोलने लायक। फिर शरीर का असली ठिकाना तो मिट्टी ही रहा। इसलिए इंसानी शरीर को मिट्टी का ढेर कहा है। मिट्टी में मिल जाना ही इस शरीर की नीति है। हम कह सकते हैं कि आत्मा और शरीर का मेल ही इंसान होना है। जब शरीर में आत्मा होती है तभी वो इंसान बनता है, और जब आत्मा निकल जाती है तो फिर इस शरीर का कोई मोल भी नहीं रह जाता। न तो अकेला शरीर और ना अकेली आत्मा इंसान कहलाने योग्य है। संसार की नज़र में चलता फिरता जीता जागता इंसान ही इंसान है, किंतु महापुरुष इससे सहमत नहीं होते, एग्री नहीं होते। महापुरुषों की नज़र में जब तक इंसान में इंसानियत के गुण नहीं है वह इंसान कहलाने योग्य नहीं है। ऐसा इंसान तो चलती फिरती लाश के समान है। संत महापुरुष एग्जाम्पल देकर समझाते हैं कि यदि किसी की सांस चल रही है तो हम कह देते हैं कि यह इंसान है। मानव वही है, इंसान वही है जो दूसरे के लिए कष्ट सहे और जरूरत पड़ने पर अपने प्राण भी दे दें। इस तरह गीत की पंक्तियां भी हैं। सब कहते हैं दुनिया में भगवान नहीं मिलता, भगवान तो मिलता है, चाहवान नहीं मिलता। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, वनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा।
अब बात आत्मा की है। जब कोई इंसान बुरे कर्म करता है तो लोग कहते हैं कि इसकी आत्मा मर चुकी है। किसी की दुख पीड़ा को कोई नजरअंदाज करता है तो यह कह दिया जाता है कि इसकी तो आत्मा सोई पड़ी है। असलियत तो यह है, सच्चाई तो यह है कि आत्मा ना कभी मरती है और ना कभी सोती है। यह तो हमेशा चेतन रहने वाले प्रभु परमात्मा का चेतनशील अंश है। इसकी चेतनता से ही तो शरीर चलता है, जीवन चलता है, बुद्धि चलती है और मन रूपी सागर में इच्छाओं की लहरें हिलोरे लेती हैं। लेकिन इंसान खुद अपनी आत्मा से गाफिल रहता है, अनजान रहता है। आत्मा को जानने समझने का नाम ही रूहानियत है और इंसान का सही मायने में इंसान बन जाना ही इंसानियत है। कहते हैं इंसानियत और रूहानियत का बहुत निकट का संबंध है। दोनों का साथ साथ चलना जीवन को शोभा देता है। जीवन यात्रा तो हर इंसान की है, अच्छे की भी है और बुरे की भी है, किंतु अच्छा और सच्चा जीवन उसी का है जो नेकियों पर चलता है और खुदा की बंदगी में मगन रहता है। खुदा की बंदगी वे नहीं कर सकते जो खुद खुदा बनकर जीते हैं। खुद को खुदा कहलाने वालों का हाल किसी से छिपा नहीं है। अभिमानी और अहंकारी लोग मिट्टी में मिल जाते हैं और दुनिया उन्हें भूल जाती है, जबकि परोपकारी और खुदा की खिदमत में लगे लोग फूल की तरह खिले रहते हैं। फूल तो फूल है, वह डाली से टूटकर भी और पंखुड़ी पंखुड़ी होकर भी अपनी सुगंध बिखेरे रहता है। फूल की तरह खिलना ही इंसानियत है और सुगंध की तरह फैलते रहना रूहानियत है। प्रेम से जीना, हलीमी, नम्रता और दास भाव में रहना, मन को विशाल बनाना और सदा सहनशील बने रहना, हर किसी की कदर करना, जो मिल जाए उसे मिल बांट कर हर पल शुक्रगुजार होना, ये गुण इंसानियत के हैं और इन गुणों की मांग रूहानियत भी करती है। इसलिए यदि हमें रूहानियत हासिल करनी है तो वह इंसानियत के रास्ते ही पाई जा सकती है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का कहना है, यदि हमें प्रभु से प्रेम करना है तो पहले हमें प्रभु के बंदों से प्रेम करना होगा।
इसे ही प्रेमा भक्ति कहते हैं, इसे ही इश्क हकीकी कहते हैं। इश्क मिजाजी यानी संसारिक प्रेम के दीवाने तो बहुत मिल जाएंगे, किंतु इश्क हकीकी यानी खुदा से प्रेम हर किसी को हासिल नहीं होता, और जिसे हासिल हो जाता है वह फर्श से उठकर अर्श पर सितारा बनकर जगमगाता है। इंसानियत की राह पर चलने वाले कभी मरते नहीं, वे लोगों की यादों में बसे रहते हैं। रूहानियत को जीवन का मकसद बनाने वाले खुद ही को मारकर खुदा का रूप हो जाते हैं। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज समय की रहबर हैं। ये देश देशांतर की मानव कल्याण यात्राओं के माध्यम से, संत समागमों के माध्यम से और अपने अमृत वचनों के माध्यम से संसार को इंसानियत के रंग बिरंगे फूलों से सजाकर हर ओर सत्य प्रेम की खुशबू बिखेर रहे हैं। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें समझाते हैं, यह परमात्मा तो पल पल हमको देख रहा है, हमारी हर गलती को बख्श रहा है। जब परमात्मा हमको बख्श सकता है तो आगे हम क्यों अपने मन में यह दीवारें दूसरे के लिए बना लेते हैं, दूसरे को नीची नजर से देखते हैं। हमें तो हर एक के साथ बस प्यार करते जाना है। इंसानियत के रहनुमा सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज भी तो हमें यही समझाते सिखाते रहे कि जो फूलों की तरह विनम्र होते हैं उन्हें सब जगह प्यार सत्कार ही मिलता है। रंग बिरंगे फूल चमन में प्यार से मिलके रहते हैं, लगते हैं मन भावन कितने जब ये साथ महकते हैं। आइए सतगुरु की सीख को अमली जामा पहनाएं और अपने घर संसार को मिलवर्तन से इस तरह सजाएं कि इंसानियत के फूलों से रूहानियत की खुशबू दूर तक फैलती नजर आए। प्रेम से जीने वाले प्रभु प्रेमी प्रेम के सागर प्रभु परमात्मा में मिलकर प्रभु का ही रूप हो जाते हैं। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.